क्या बात है यार, आप लोग वापस आ चुके हैं Sigma Web Development Course में। I am really very happy कि आप लोगों ने इतना ज्यादा प्यार दिया है इस कोर्स को। हाई एनर्जी के साथ लाइक कर देना यार, क्योंकि सिग्मा फ्री कोर्स के लिए सिग्मा चैट्स का लाइक तो बनता है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बेसिक स्ट्रक्चर समझाऊंगा एक वेबसाइट का किस तरह से दिखता है। उसी के साथ साथ मैं आप लोगों को एक ऐसी मोबाइल ट्रिक बताऊंगा जिससे आप लोगों को पता चलेगा कि आपके फोन में आप किस तरह से प्रीव्यू कर सकते हो अपनी वेबसाइट्स। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग मुझे कॉमेंट सेक्शन में लिखकर बता दो कि आपको एचटीएमएल आती है कि नहीं। That will help me structure this course better. इसी वीडियो में आप लोगों को चैट जीपीटी का इंपैक्ट बताऊंगा, क्योंकि चैट जीपीटी के बारे में काफी बातें चल रही हैं आजकल। आने वाले वीडियोस में मैं आप लोगों को क्विजेस भी कराने वाला हूं, तो बहुत ध्यान से इस वीडियो को समझना और सारे कॉन्सेप्ट को सीखना। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, let's roll the intro. So guys, मैं आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और अभी हम लोग बात करेंगे कि किस तरह से opening tags, closing tags, structure basic एक वेबसाइट का ले होता है। तो यहाँ पर जो मेरा फोल्डर था इसके अंदर मैं वीडियो थ्री नाम से एक फोल्डर बनाऊंगा, न्यू फोल्डर वीडियो थ्री, और वीडियो थ्री के अंदर शिफ्ट राइट क्लिक करके ओपन विद कोड खोल दूंगा। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि जो मेरा थीम है वो ब्लू कलर का हो रखा है। और बहुत सारे लोगों ने कहा कि यार ब्लू थीम अच्छा नहीं है। अब देखो यार, जो थीम होती है वो तो अपनी अपनी चॉइस होती है। अगर आप कलर थीम चेंज करना चाहते हैं तो आप अपना जो कलर थीम है वो चेंज कर सकते हैं। मैं गिटहब का डार्क वाला यूज़ करना चाहता हूँ गिटहब का डार्क यूज़ कर सकता हूँ, आपकी चॉइस है। एक नई फाइल को बनाने के लिए मैं यहाँ पर इंडेक्स डॉट एच टी एम एल डालूंगा। हमने ये तो ऑलरेडी बात की थी कि यहाँ पर अगर मैं टाइटल ऑफ द पेज लिख दूँ और यहाँ पर कॉन्टेंट लिख दूँ और फिर यहाँ पर लिंक टैग का इस्तेमाल करके यहाँ पर एमेट का यूज़ करके style dot C S S link कर सकता हूँ। इतनी तेज़ इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी पिछले वीडियो में इसकी बात हो चुकी है। और यहाँ पर अगर स्क्रिप्ट डॉट जे एस यहाँ पर मैं लिख दूँ और यहाँ पर मैं लिख दूँ लेट से अलर्ट हेलो, तो मैं बार बार आपको ये नहीं बताऊंगा कि यार यहाँ पर मैंने अगर यहाँ पर स्क्रिप्ट टैग एक लगा दिया बॉडी से जस्ट पहले और उसके बाद यहाँ पर script colon S R C लगाकर स्क्रिप्ट डॉट जे एस कर दिया और फिर यहाँ पर यहाँ पर क्लिक करके ओपन विद ब्राउजर कर दिया तो ये हेलो आ जाएगा। और यहाँ पर मैं अगर बॉडी का बैकग्राउंड रेड करूँ तो रेड हो जाएगा। ये सब मैं आपको नहीं बताऊंगा यार, क्योंकि ये ऑलरेडी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। आप लोगों को अभी मैं बताऊंगा कि ये जो स्ट्रक्चर है इसका क्या मतलब है, इतना बड़ा क्यों लिखा। ये एक डाउट होता है एक बिगिनर को कि यार हम डायरेक्टली ये टाइटल और ये सीधे कंटेंट को नहीं लिख सकते, ये इतना सारा लिखने की ज़रूरत क्या है। तो यही बताऊंगा आपको कितना सारा लिखने की ज़रूरत क्या है। इसको रीलोड करूंगा, देखो यहाँ पर जो कंटेंट था हमारा वो आ गया और ये यहाँ पर रेड कलर हो गया। अब यहाँ पर आपने देखा कि मुझे पेज रीलोड करने की ज़रूरत पड़ी। आप में से कई लोगों का सवाल होगा रीलोड क्यों करने की ज़रूरत पड़ी जब ऑलरेडी ये लाइव रीलोड करता है। तो देखो मैंने C S S file change करी। जब मैं C S S file change करता हूँ एट टाइम्स हमें रिलोड करने की ज़रूरत पड़ जाती है। अगर आप H T M L file use कर में चेंजेस कर रहे हो, H T M L file के चेंजेस को आपको इस तरह से रिलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, आऊँगा वापस और आप लोग को समझाऊंगा। ये एक बेसिक स्ट्रक्चर होता है किसी भी एच टी एम एल वेबसाइट का। सबसे पहले हम लिखते हैं डॉक टाइप एच टी एम एल, फिर लिखते हैं एच टी एम एल टैग। अब देखो ये एच टी एम एल टैग का ओपनिंग टैग, ये आ गया क्लोजिंग टैग, ये बॉडी का ओपनिंग टैग, ये आ गया क्लोजिंग टैग, ये आ गया हेड का ओपनिंग टैग, ये आ गया क्लोजिंग टैग। यानी कि इसके अंदर का जो भी मसाला है वो हेड का कंटेंट है। एच टी एम एल के अंदर का जो भी मसाला है वो क्या है, एच टी एम एल का कंटेंट है। उसी हिसाब से टाइटल के अंदर जो भी चीज़ है वो टाइटल का कंटेंट है। अब आप लोग कहोगे मेटा का कंटेंट क्या है फिर, तो मेटा होता है एक सेल्फ क्लोजिंग टैग। दो तरह के टैग्स होते हैं एच टी एम एल में, एक होता है सेल्फ क्लोजिंग टैग और एक होता है पेयर टैग। पेयर टैग में क्या होता है कि आपका ओपनिंग टैग होता है, क्लोजिंग टैग होता है। तो ये बेसिक स्ट्रक्चर है एच टी एम एल वेबसाइट का। अब यहाँ पर आपने देखा कि बैकग्राउंड रेड हो गया, ये किसकी बदौलत हो रहा है बैकग्राउंड रेड? ये हो रहा है सी एस एस की बदौलत। अगर मैं सी एस एस को यहाँ से हटा दूँ और सी एस एस से कहूँ कि जल्दी यहाँ से हटाओ, क्या कहूँगा मैं इससे सी एस एस से, जल्दी यहाँ से हटाओ, और जैसे ही मैं सी एस एस से कहूँगा जल्दी यहाँ से हटाओ, इसको यहाँ से हटना पड़ेगा। पेज रीलोड करूँगा तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये हट गया है। इसी तरह मैं JavaScript से भी कह सकता हूँ क्या, जल्दी वहाँ से हटाओ। आप देखो यहाँ से मैंने कहा तो अलर्ट आना भी बंद हो जाएगा, ठीक है। तो आप देखो अभी रिलोड करूंगा तो अलर्ट आना भी बंद हो गया। तो ये जो एच टी एम एल कंटेंट के अंदर मैंने सी एस एस और JavaScript ऐड करी थी, ये एडिशनली सी एस एस और JavaScript की फंक्शनैलिटीज़ को इस एच टी एम एल पेज के साथ लिंक करने के लिए हमने यूज़ किया था। अब टाइटल टैग के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बताया, ये पेज का टाइटल सेट करने में यूज़ होता है। अब सिर्फ इसका मतलब ये नहीं होता है कि आप ऊपर यहाँ पर टाइटल देखते हो, जो सर्च इंजन्स होते हैं वो भी इस्तेमाल करते हैं इसको। यानी कि जो सर्च इंजन है, जैसे गूगल है, अगर आप यहाँ पे लिखोगे CodeWithHarry H T M L मान लो, तो CodeWithHarry का H T M L introduction, H T M L working, ये सारे टाइटल्स मैंने डाले हुए हैं पेज पे। आप देखो यहाँ पर ऊपर एच टी एम एल introduction, ये टाइटल है पेज का। तो ये जो टाइटल्स होते हैं पेज के, ये सर्च इंजन के द्वारा यूज़ किए जाते हैं और पार्स किए जाते हैं। अब मैं यहाँ पर देखो पेज चेंज करूँगा अगर, तो यहाँ पर एच टी एम एल वर्किंग हो गया इसका टाइटल। अब मैं दोबारा से पेज चेंज करूंगा, आप देखो यहाँ पर एच टी एम एल इंस्टॉलेशन हो गया इसका टाइटल। तो टाइटल्स जो होते हैं वो चेंज होते रहते हैं, उसी उसी के साथ साथ जैसे जैसे चेंज करता रहूँगा मैं, ये चेंज होता जाएगा, होता जाएगा, होता जाएगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो, ठीक है। तो एच टी एम एल पेजेस के टाइटल का मतलब सिर्फ ये नहीं होता है कि आपको ऊपर यहाँ पर ये दिख रहा है, ये एस ई ओ में भी बहुत ज़्यादा यूजफुल होते हैं और ये बताते हैं कि पेज के अंदर का कंटेंट क्या है। तो ये जो है डिस्क्राइब करते हैं पेज के कंटेंट को। जैसे कि मुझे यहाँ पर पता चल रहा है एच टी एम एल एग्जीक्यूशन क्या है। एच टी एम एल एग्जीक्यूशन का मतलब है कि एच टी एम एल कैसे एग्जीक्यूट हो रहा है, इस पेज के बारे में मुझे बताया जा रहा है। तो पेज का टाइटल चेंज करना एक बहुत अच्छी एस ई ओ प्रैक्टिस है। तो किसी भी फ्रेमवर्क से हम लोग वेबसाइट बनाएंगे, हम पेज के टाइटल को चेंज करते जाएंगे। अब यहाँ पर ये जो हेड सेक्शन है, हेड सेक्शन के अंदर पेज का मेटा डेटा होता है, जैसे कि टाइटल हो गया और आपका कौन सी स्क्रिप्ट से आप लोग लिंक करना चाहते हैं वो हो गया। उसी के साथ साथ और भी मेटा टैग्स होते हैं जिनके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा। मेटा टैग्स का मतलब बेसिकली ये होता है कि एच टी एम एल डॉक्यूमेंट कैसा है उसके बारे में बताया जाता है, कीवर्ड्स डाले जाते हैं, डिस्क्रिप्शन डाले जाते हैं। मेटा डिस्क्रिप्शन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कीवर्ड होता है एसईओ के लिए, यानी कि ये पेज किस बारे में है ये आप यहाँ पर लिख सकते हो। अगर आप मेरी वेबसाइट पे भी जाओगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा व्यू पेज सोर्स में कि मेटा डिस्क्रिप्शन टैग लगा हुआ है। ये कॉम्प्रेस्ड एचटीएमएल है तो इससे आप कंफ्यूज मत होना, बट यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेटा डिस्क्रिप्शन टैग लगा हुआ है जो कि इस पेज को डिस्क्राइब करता है। अगर हम लोग गूगल की बात करें तो मेटा डिस्क्रिप्शन गूगल यहाँ पर दिखाता है। मैं यहाँ पर आप लोगों को ये दिखाना चाहता हूँ कि डॉक टाइप, एचटीएमएल, इसके बाद हेड के अंदर क्या होता है कि पेज का meta tags, title tags, script tags, link tags भी होते हैं। तो अब जो स्क्रिप्ट टैग होता है उसको आप बॉडी के जस्ट पहले भी डाल सकते हो और ऊपर भी डाल सकते हो, और क्या डिफरेंस है इसमें इसके बारे में आगे कोर्स में हम बात करेंगे। बट यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने लिंक का इस्तेमाल करके सीएसएस को दोबारा से ऐड कर दिया। फिर इसके बाद बॉडी जो होता है वो मेन कंटेंट होता है वेबसाइट का, जो कि आपको इस पेज पर दिखाई देता है, इस पेज पर। तो जो आपको इस पेज पर दिखाई देगा वो होगी बॉडी, ठीक है। बॉडी के अंदर जो भी डालोगे वो यहाँ पर आपको दिखाई देगा और आप जो भी स्क्रिप्ट डालोगे वो एग्जीक्यूट होगी। अब यहाँ पर स्क्रिप्ट डालने से और हेड में स्क्रिप्ट डालने से क्या होगा ये मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा कोर्स में, लेकिन ये एक बेसिक स्ट्रक्चर है एचटीएमएल वेबसाइट का। Lang is equal to E N एक एट्रीब्यूट होता है, ये किसी भी टैग के साथ अंदर lang is equal to E N किया तो लैंग एक एट्रीब्यूट है जिसकी वैल्यू ई एन है। तो ये की वैल्यू पेयर्स यूज़ किए जाते हैं जो कि इस टैग के बारे में बताते हैं। जैसे कि मेटा टैग के अंदर name is equal to description use किया है, तो जो name is equal to description है वो एक एट्रीब्यूट है। और वी एस कोड में आप होवर करोगे ना तो ये आपको इसके बारे में कई बातें बताएगा। देखो मैंने नेम पे होवर किया तो ये बता रहा है इस पूरे एट्रीब्यूट के बारे में कि ये एट्रीब्यूट क्यों, क्या, कैसे इस्तेमाल होता है। अब मोस्ट ऑफ द कॉन्टेंट जो होता है ना बॉडी के अंदर का, वो मोस्टली जो एच टी एम एल रॉ है वो आप कॉपी करोगे मोस्टली CodeWithHarry डॉट कॉम जैसी वेबसाइट से। आप यहाँ पर आकर जो भी Source Code है वो कॉपी करोगे। जैसे अगर मैं बात करूँ फॉर्म्स की तो एच टी एम एल फॉर्म्स वाले इस पेज में आके आप इसको कॉपी कर लोगे यहाँ से और अपना फॉर्म बनाना शुरू करोगे और मॉडिफाई कर दोगे। तो कॉपी पेस्ट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है मेरे हिसाब से। एज अ सीनियर डेवलपर आपको पता होना चाहिए कि कॉपी पेस्ट कहाँ से करना है और कब करना है। And I am not saying this sarcastically, ठीक है, सरकास्टिकली नहीं बोल रहा हूँ। ये चीज़ हमेशा सेम रहेगी। अब आप इसको टाइप कर लो या कॉपी पेस्ट कर लो, ऑब्वियसली आप इसको कॉपी पेस्ट करना प्रेफर करोगे क्योंकि यार ये चेंज तो होने वाली है नहीं, जो फॉर्म है वो फॉर्म रहेगा। और आप अगर कॉपी पेस्ट वगैरह करते हो तो आपका टाइम बचेगा। फिर इनोवेशन आपको दिमाग वहाँ लगाना है जो, जो चीज़ कॉपी पेस्ट नहीं हो सकती। तो आप इसको एज अ Sigma Rule समझ लो कि आप लोग कॉपी पेस्ट करोगे वो चीज़ जो कि कॉपी पेस्ट होनी ही होनी है, और जहाँ दिमाग लगाना है वो कॉपी पेस्ट हो नहीं सकती, तो वहाँ पर आप टाइम बचा के दिमाग लगाओगे। The most important part of being a senior software developer is to where to copy paste from, which Stack Overflow question to copy paste from, and how to paste it from where. Copyright CodeWithHarry 2024, 25, 26 जो भी आप समझ लो, ये मेरा कॉपीराइट स्टेटमेंट मैंने बोल दिया है, और लेकिन इस स्टेटमेंट में बहुत ज़्यादा दम है। अब मैं आप लोगों को एक ऐसी टेक्निक के बारे में बताऊंगा जिससे कि आप इस वेबसाइट को, यहाँ पर हम जो भी डेवलप करेंगे वो इस मोबाइल में आप लोग देख पाओगे। अब जो स्टेप्स हैं उनको ध्यान से सुनना, राइट क्लिक करना, टर्मिनल खोलना और लिखना आईपी कॉन्फ़िग। अगर आप लोग पुराने वर्जन में हो तो कमांड प्रॉम्प्ट या पावर शेल भी खोल सकते हो। आईपी कॉन्फ़िग लिखकर जैसे ही एंटर मारोगे आप यहाँ पर देखोगे आईपीवी फोर एड्रेस आपको देखने को मिलेगा one nine two one six eight one one nine nine. अब ये जो आईपी एड्रेस हम लोग को यहाँ पर मिला है इसको मैं करूंगा कॉपी, तो ये आईपीवी फोर एड्रेस है इसको कॉपी करूंगा और अपनी सेटिंग्स में लिखूंगा लाइव प्रीव्यू।
ये जो local IP host address to host your files on ये लिखा हुआ है, इसकी जगह पर मैं लिख दूंगा अपना आईपी एड्रेस। और ये करने के बाद मैं अपना वी एस कोड रीस्टार्ट कर लूँगा। आप लोग को एक चीज़ और इंश्योर करनी पड़ेगी कि आप लोग अपनी वाईफाई सेटिंग्स में जाकर आपका जो नेटवर्क है उसे प्राइवेट नेटवर्क कर लें। पब्लिक नेटवर्क नहीं होना चाहिए, प्राइवेट नेटवर्क होना चाहिए। नेटवर्क एंड इंटरनेट, वाईफाई, जिस भी वाईफाई से आप कनेक्टेड हैं उसको प्राइवेट नेटवर्क कर लें। और अब आप लोग राइट क्लिक करके शो प्रीव्यू करेंगे तो आप यहाँ पर देखो ये आपका आईपी एड्रेस आपको देखने को मिलेगा slash index dot H T M L. इसको मैं अपने फ़ोन पे भी इस्तेमाल अब कर सकता हूँ। तो मैं ये आईपी एड्रेस यहाँ पर जल्दी से डालूंगा। तो मैंने डाला one nine two point one six eight point one point one nine nine colon five thousand. आपका थ्री थाउजेंड भी हो सकता है, जो भी है आपका पोर्ट वो आप डालो। और यहाँ पर देखो आप लोग, मेरी जो वेबसाइट है वो मोबाइल में प्रीव्यू हो गई है। ये ट्रिक बहुत ज़्यादा काम आती है जब हम लोग अपने मोबाइल में प्रीव्यू करना चाहते हैं, क्योंकि आजकल ज़्यादातर वेबसाइट्स फ़ोन में देखी जाती हैं। तो हम चाहेंगे कि हमारे जो फ़ोन के यूज़र्स हैं वो अच्छी तरह से हमारी वेबसाइट का आनंद उठा सकें। और कंप्यूटर में तो हम डेवलपमेंट कर ही रहे हैं, तो वो टेस्टिंग तो हो ही जाएगी। अब अगर आप लोगों ने पहले वीडियो में आकर रिव्यू नहीं डाला है अपना, तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग पहले वीडियो में आकर अपना कोर्स को रिव्यू कर दो। मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों से बोला था यार प्लीज़ इसको रिव्यू कर दो, एक इनिशियल रिव्यू डाल दो कि यार इतना कोर्स देखकर आपको कैसा लगा। आप लिख देना वहाँ पर इनिशियल रिव्यू। आप लोग जैसे ही लिखोगे इनिशियल रिव्यू तो लोगों को पता चल जाएगा कि इस कोर्स का इनिशियल रिव्यू क्या है। आप मुझे पाँच में से स्टार्स देना, उसी के साथ साथ जो Playlist है डिस्क्रिप्शन में से इसको जरूर एक्सेस कर लेना। यहाँ पर क्लिक करके इसको बुकमार्क कर लेना, या स्टार पे क्लिक करोगे आप तो ये बुकमार्क हो जाएगी और ये आपके बुकमार्क्स में फिर शो होना शुरू हो जाएगी। मैंने इसको यहाँ पर Sigma Web Development Course को बुकमार्क कर लिया और यहाँ क्लिक करके आप इसको सेव भी कर लेना। बहुत कम लोगों ने Playlist को एक्सेस किया, तो मैं चाहता हूँ सब लोग एक्सेस करें इस Playlist को, बुकमार्क करें और सेव भी करें इस Playlist को। तो Playlist को एक्सेस करें, वीडियो को लाइक करें, अपने गांव और ताऊ दोनों की ज़मीन मेरे नाम करें। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.